नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ वर्ष 2021 का राशिफल सिंह लगन व धनु राशि के जातकों के लिए। अगर आपका कॉम्बिनेशन सिंह लगन व धनु राशि का है तो आप ये वीडियो देख के लाभ उठा सकते हैं। सिंह लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जो लगन कुंडली है उसमें पहले भाव में पाँच नंबर का अंक लिखा हुआ है, तो इसका अर्थ है आपका सिंह लगन है। और चंद्रमा आपके पंचम भाव में नौ नंबर की राशि में बैठा है, इसका अर्थ है आपकी धनु राशि है। तो सिंह लगन और धनु राशि के जातकों के लिए वर्ष 2021 कैसा जाएगा, इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहूँगी 80 परसेंट बढ़िया। ये शायद ये बहुत अच्छी हाई रेटिंग है जो मैंने सिंह लगन व धनु राशि के जातकों के लिए दी है, क्योंकि 85 परसेंट बढ़िया जाएगा। क्योंकि रीजन देखिए, आप खुद देखिए, सामने मैंने लिखा हुआ है शुभ समय, वर्ष भर बढ़िया समय, यानी वर्ष भर आपके संग शुभ घटनाएँ घट सकती हैं। वो देखें ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि मैं आपको ये जो राशिफल बता रही हूँ चार मुख्य ग्रहों के आधार पर बता रही हूँ, देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज, राहु और केतु। वर्ष का जब आरंभ होगा तो देवगुरु बृहस्पति और शनि महाराज आपके छठे भाव में होंगे, गुरु मकर राशि में होंगे शनि महाराज के साथ। और 6 अप्रैल के बाद गुरु जो है कुंभ राशि में प्रवेश करके आपके सप्तम में आ जाएंगे, जहां गुरु की दृष्टि आपके लगन पर और आपके लाभ भाव पर होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच। उसके बाद गुरु सितंबर के बाद फिर वापस लौटेंगे और वर्ष के अंत में फिर गुरु आपका जब वर्ष का अंत होगा तो गुरु कुंभ राशि में विद्यमान होंगे आपके सप्तम भाव में। राहु दशम में रहेंगे और केतु आपके चौथे भाव में रहेंगे। धनु राशि से बात करें तो वर्ष के आरंभ में शनि महाराज जो है आपके धन भाव पर होंगे और शनि महाराज की दृष्टि आपके लाभ भाव पर होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। और देवगुरु बृहस्पति भी जो है धन भाव में बैठे होंगे शनि महाराज के साथ और उनकी दृष्टि आपके दशम भाव पर होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, यानी कैरियर के लिए बहुत अच्छा समय। उसके बाद देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, जहां पर वो अप्रैल से सितंबर तक रहेंगे और सितंबर के बाद फिर वो मकर में लौटेंगे और नवंबर से दिसंबर तक फिर वो कुंभ राशि में रहेंगे। राहु आपके छठे भाव में रहेंगे और केतु आपके द्वादश भाव में रहेंगे। अब ये जो सिंह लगन व धनु राशि का कॉम्बिनेशन बना, उसमें पॉजिटिविटी ये, ये आई कि वर्ष का जब आरंभ होगा तो सिंह लगन से थोड़े से गुरु नेगेटिव होंगे, क्योंकि गुरु छठे भाव में चले जाएंगे। लेकिन गुरु जब इस समय नेगेटिव हो रहे होंगे, ठीक उसी समय धनु राशि में गुरु पॉजिटिव होंगे, क्योंकि गुरु उस समय सेकंड हाउस में चल रहे होंगे। और आगे चल के जब गुरु सेकंड हाउस से निकलकर थर्ड हाउस में आकर यहाँ पर थोड़े नेगेटिव होंगे तो वो यहाँ पर सिंह लगन में पॉजिटिव हो जाएंगे। इस प्रकार आपको मकर के गुरु में भी शुभता मिलेगी और कुंभ के गुरु में भी शुभता मिलेगी सिंह लगन और धनु राशि के जातकों को। तो आपके लिए वर्ष भर बढ़िया समय है, यानी आपके लिए वर्ष भर कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएं घट सकती हैं, आपको जॉब मिल सकती है, आप जॉब बदल सकते हैं, आपकी प्रमोशन हो सकती है, व्यापार में आप जब जो चाहें डिसीजन ले सकते हैं। ये वर्ष आपके लिए 85% तक बढ़िया जाना है। हाँ, कुछ सावधानी रखने के लिए मैं आपसे कहूँगी, वो वर्ष का समय होगा जुलाई, अगस्त, सितंबर का समय, जब गुरु और शनि दोनों वक्री चल रहे होंगे, तो उस समय थोड़ी सी सावधानी रखिएगा कि किसी खास बड़ी जोखिम को नियंत्रण मत दीजिएगा।
ये आपके लिए बढ़िया है। अब हम बात करते हैं आपकी आर्थिक स्थिति के लिए। तो गुरु क्योंकि धनभाव में विद्यमान रहेंगे और यहाँ से गुरु की दृष्टि धनभाव पर रहेगी तो वर्ष भर आपके लिए धन के लिए बहुत अच्छी संकेत है, धन आपके पास आता रहेगा। आपका सिंह लगन व धनु राशि है और आप चाहते थे कि वर्ष 2021 में आपका विवाह हो जाए तो आपका विवाह हो सकता है। विवाह के लिए उपयुक्त समय आ गया। गुरु जो है आपके सप्तम भाव में विचरण करेंगे, विवाह के लिए इससे बढ़िया गोचर नहीं होगा। आप अगर सिंह लगन व धनु राशि के जातक हैं और अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं या ऐसी जॉब में हैं जहाँ पे ट्रांसफर होता है तो ध्यान रखिए इस वर्ष आपका दशम भाव और चतुर्थ भाव राहु केतु के अक्ष में है और यहाँ भी राहु छठे और द्वादश भाव में बैठ के इस बात का संकेत दे रहे हैं कि इस कॉम्बिनेशन में आपका ट्रांसफर होने की संभावना बनती है। सिंह लगन व धनु राशि के जातकों के लिए क्योंकि वर्ष 85 परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है, इसलिए मेरा ये मानना है कि वर्ष 2021 आपके लिए जीवन का महत्वपूर्ण वर्ष साबित होगा। ऐसा वर्ष जिसमें आपके कई रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे जो काफी लंबे समय से रुके हुए थे। साथ ही अगर आपका सिंह लगन और धनु राशि है और आप प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब का पेपर दे रहे हैं, तो प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता के लिए इससे बढ़िया समय आपको नहीं मिलेगा। वर्ष में आपकी यात्राएं भी होंगी, लोगों से सामाजिक संपर्क भी बनेंगे और इसके साथ ही ये वर्ष आपके लिए काफी अच्छा जाएगा। और अंत में मैं आपसे कहूंगी कि अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, विशेषकर जनवरी, फरवरी, मार्च के समय जब मकर राशि में गुरु शनि के अलावा सूर्य, बुध, शुक्र जैसे ग्रह भी इकट्ठे होंगे। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था सिंह लगन व धनु राशि के जातकों के लिए वर्ष 2021 पिचासी परसेंट तक बढ़िया जाना है। कैरियर से जुड़ी उनके लिए शुभ घटनाएं वर्ष भर हो सकती हैं। बस वर्ष में जुलाई, अगस्त, सितंबर के महीने में उनको कैरियर को लेकर कुछ सावधानी रखनी पड़ेगी, जब देव गुरु बृहस्पति और शनि महाराज वक्री होते हैं, जो कि जैसा कि हर साल होते हैं, जैसा कि आपको अपने चैनल से भी पता लग जाता है। तो इस तरीके से दो तीन चीज़ों की सावधानी रखें तो अगर आपका सिंह लगन व धनु राशि है तो वर्ष 2021 आपके लिए बहुत बढ़िया जाने वाला है। ऐसा वर्ष जिसको आप जिंदगी भर याद रखेंगे। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था। अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।